हेलो दोस्तों तो कैसे आप सभी आशागर तो आप सभी ठीक होगे तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे अगर आपका एजुकेशन में गैप है जैसे आपने 2019 में अपना एजुकेशन पूरा किया बीकॉम, एमकॉम, ये डिपलोमा ये डिग्री उसके बाद समझो अभी 2021 चल रहा है यानि समझो आपके एजुकेशन और आपके अभी जॉब ढूंडने जहां रहे हो तो उसमें दो या तीन या चार साल का डिफरेंस है तो उसको अपने रिजुमे में कैसे जस्टिफाई करे कौन सी जॉब ढूंडे और अगर इंटर्यू दे रहे हैं तो उसमें क्या बोलें इंटर्यूर को कैसे जस्टिफाई करें तो पहले तो बात कर लें कि अगर आपका जो गैप हुआ है तो मोश्वबली तीन या चार रीजन होंगे इसका पहला तो आप गवर्मेंट की इस बात जॉब कौन सी ढूंड़नी चाहिए तो एक तो होगे आपका कोर फिल्ड जिसमें भी आप जॉब करते हो दूसरा अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है आप इसमें चाहो तो इसमें जॉब ढूंड सकते हो तो अगर अगर आईटी में आपको कोई सॉफ्टर सीखना ह यह वह आप किसी वकिंग प्रोफेशनल से गाइडेंस ले लो मेरा सजेशन है जिसका भी गैप है वो डारेक्ली जाके इंट्रेट पर ढूंके कोई चीज ना सीखें कोई वकिंग प्रोफेशनल जैसे कि मैं एक वकिंग प्रोफेशनल हूं मैं एक सॉफ्टर पर काम करता जो अलड़ी इंडस्टी में वक कर रहे हैं ट्राइ करो उनसे कौन कंटेक्ट करने का उनसे ना रीच कर पाऊ तो आप मुझे कनेट कर सकते हो मैं भी कमेंट्स में मैं कमेंट्स का रिप्लाई कर दूँ ठीक है तो उनसे रीच करके उनको अपनी कंडिशन बताओ कि यह आप से सूर्स होने चाहिए तो अगर कोई भी कूर्स करते हो दोस्तों तो मेरा सजेशन है जहां पर भी one-to-one session होता है one-to-one session यानि चाहें वो लाइव हो और ऑन-लाइन हो की ऑफ-लाइन हो बट one-to-one होना चाहिए इंट्रेक्शन होना चाहिए recorded वीडियो नहीं होने चाहिए उसमें थोड़ी से दिक्कते होती है आपको समझने में ठीक है कि समझो आपको गैप है अगर आप सीविल से बिलॉंग करते हो इलेक्ट्रिकल से आप ए जो रिसेंट ग्रेजुएट्स होते हैं जो पास आउट होते हैं स्टुडेंट्स उनको ही लेती हैं बट स्टिल दोस्तों 60% of companies ऐसी हैं जो सभी को मौका देती हैं सभी को जॉब देती हैं और बड़ी कंपनियों में फिल्ट्र आपके लिए हो क्यूंकि आपका गैप है तो जावा सिखा है तो सर्च करो सर्च पर में जाके जैवा डेवलपर कि जब जावा डेवलपर लिखो तो इसमें दो ऑप्शन आएगा पहला अप्शन होगा की पीब दूसरा होगा जॉब्स तो आप पीबल प्रीच करना पीपल पीप्ल करोगे तो बहुत सारे लोग उन सब को request बेजो, वो accept करते हैं तो उनको greet करो कि Hi my name is this and I am looking forward to be a Java developer So can you help me if there is any opening in your company Or can you guide me in my resume part What are the things I need to improve Or what are the questions might be asked in the interview As a fresher in Java developer So I say काफी सारे software हैं जैसे SaaS हो गया, SAP हो गया, AWS हो गया तो आप कोई भी software सीखते हो तो मेरा suggestion एक जो working professional उससे guidance ले ऐसा ने कि internet पर आपने देख लिया और बस यह चीज शुरू करते हैं फिर उसके बाद journey काफी difficult हो जाती है आपकी journey easy और smooth कब रहती है जब आप उस बंदे से सीखते हो जो आपको कहीं काम कर रहा हो चाहें वो कोई भी software हो AWS है ट्राइ करो एक AWS professional से connect करो उनसे सीखने का ट्राइ करो तो आपकी journey काफी easy हो जाएगी इसके बाद समझो कि आपको यह सब करके आपको interview मिल गया इंट्रीव देने का मौका मिल गया ठीक है विकास 60% of companies अलाव करती है जिनके gap हो चाहें वो एक साल का हो दो साल का हो तीन साल का हो या चार साल का हो अब interview मिल गया तो आपका एक question है कि sir interview में क्या वो लेस गया आपको कैसे justify कर रहे है तो दोस्तों अगर आप government job की preparation कर रहे थे तो सीधा बोल दें I was doing preparation for government job you are not the only one person आप एक अकेले वो वेक्ती नहीं जो government job की preparation कर रहे थे और प्राइवेट में जा रहे हो बहुत सारे लोग कर चुके होंगे में बीजिस कंपनी में इंट्रिव दे रहे होगे उसमें बहुत सारे एंपलिया होंगे में बी जो आपका इंट्रिव ले रहा होगा उसका भी शाहद ऐसा हो सकते है right so this is a scenario for everyone जो आपके साथ चल रहा हो आपके आपके लिए के साथ नहीं चल रहा है इस गारेzkल से किसी और सीधा जा रहे हो आप आफ पांच साल से कदम कर रहे थे किसी और इंडस्टिय में ठीक है अगर आप दूसरी इंडस्टिय में काम द आते इलेक्ट्रिकल सीविल मेक利 dimensions और आप लाइक मुझे इसमें इंट्रेश्ट आया आइटी में और मुझे लगा इसमें ग्रोध भी है तो एक चीज हमेशा याद रखना है इंट्रिव में जूट नहीं बोलना है फिक सर्टिफिकेट एड नहीं करने हैं जो आपका इंट्रिव ले रहा होगा उसको 10 या 15 साल का एक्स्पिरेंस होगा राइट हो केंडिडेट को जान सकते हैं पांच मिनट में तो कोई भी चीज़ फिक एड़ ना करें जो भी सिचुवेशन है जो भी कंडिशन है उनको स्ट्रेट फॉरण बोले ठीक है वह आप कंपनी में काम करता हूं करन्टली उस कंपनी में मैंने नोटीस किया एक लेडी थी जो 5 या 6 यह से आइटिंक टीचर थी बट फिर उन्होंने चूज किया कि वह ऐसे स्टेश्टिकल प्रोग्रामर काम करेंगे में भी उनको किसीने सज़ेस्ट किया होगा तो उन्हेंनों कि आप पहले क्या करते थे बट आप जो अभी करना चाहरें आपका इंटेंशन क्या है कितना पॉजिटिव इंटेंशन